आज की वीडियो में हम लोग प्रूफ करेंगे 10 alpha plus beta equal to 10 alpha plus 10 beta over 1 plus 10 alpha 10 beta पिछली वीडियो में हमने fundamental law cos alpha minus beta को प्रूफ कर रहा था है यह दोनों प्रूफ जो हैं पेपर के लिहाज से बहुत ही important रहा है और exercise 10.2 प्रूफ करने के लिहाज से भी अच्छा प्रूफ में क्या करते हैं सबसे पहले कोई side लेते हैं तो हम लोग left hand side से शुरू करते हैं left hand side अच्छा left hand side किसके बराबर है 10 alpha plus beta के equal है अब हमें एक चीज़ पता है कि 10 theta किसके बराबर होता है sin alpha plus beta किसके बराबर होता है sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta के equal होता है इसी तरह cos alpha plus beta किसके बराबर होता है cos alpha cos beta minus sin alpha sin beta के equal होता है तो इन दोनों की जगा ये चीज़ रख दूँ तो क्या बन जाएगा sin alpha plus beta की जगा लिख देते है sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta over cos alpha cos beta minus sin alpha sin beta अच्छा हमें प्रूफ क्या करना है हमें लाना है 10 10 में सब कुछ लाना है 10 के लिए हमेशे क्या होते है sin over cos होते है sin की नीचे हमें कहा है cos की terms चाहिए तो हम लोग सब को किस से divide करवा देंगे dividing by cos alpha cos beta cos alpha cos beta जिन सब को divide करवा देंगे तो क्या होगा इससे हमारे पास देखे है सब के नीचे लिख दूँ sin alpha cos beta इसके नीचे लिख देता हूँ cos alpha cos beta इसी तरह plus हो रहे है क्या cos alpha sin beta cos alpha sin beta इसके नीचे भी वही चीज़ आ जाएगी cos alpha cos beta over cos alpha cos beta लिखावे cos alpha cos beta इसके नीचे भी वही आ जाएगा cos alpha cos beta minus और या आखरी लिखावे sin alpha sin beta और इसके नीचे भी सेम चीज़ आ जाएगी cos alpha cos beta अब देखें करने से क्या हुआ हमारे पास पहले तो बहुत साथ चीज़ों पर cancel हो गई जैसे cos beta से cos beta हमारे पास cancel हो गया इसी तरह cos alpha से cos alpha cancel हो गया यहाँ पर पूरा cos beta cos beta तो यह पूरी ड्रम यह पूरी ट्रम से cancel हो गई और यहाँ पर कुछ भी cancel नहीं हो तो इसकी वज़े से देखें क्या बन गया sin alpha over cos alpha sin over cos tan के बराबर हो गया sin alpha over cos alpha किसके बराबर हो जाएगा tan alpha के बराबर हो जाएगा इसी तरह plus cos alpha यह किसके बराबर हो का tan alpha और sin beta cos beta यह किसके बराबर हो का tan beta तो यह बन गया tan alpha multiply by tan beta और यही वो proof है जो के हमें कड़ना था और यह paper के लियाज से एक important proof है